On Killing a tree, एक पेड़ को मारने पर। It takes much time to kill a tree, एक पेड़ को मारने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। Not a सिम, चाकू का एक साधारण वार will do it, not a simple, ऐसा नहीं करेगा। It has grown slowly consuming the earth, यह धीरे धीरे बड़ा होगा अर्थ से, धरती से, धरती का यूज़ करके। राइजिंग आउट ऑफ इट, इससे बाहर निकल के। फीडिंग अपॉन द क्रस्ट, धरती की जो परत है उससे फी पोषण लेके। Absorbing years of sunlight, air, water and out of its leprous hide sprouting leaves, बरसों तक सनलाइट, धूप, हवा और पानी को यूज़ करके और इसकी लेप्रस हाइड से स्प्राउटिंग लीव्स, जो लीव्स हैं वो स्प्राउट होंगे यानी कि निकलेंगे, उगेंगे। लेप्रस हाइड यानी कि इसकी शाल से, डिसकलर्ड जो इसकी शाल होती है रंगहीन उससे। सो हैक एंड चॉप, इसलिए इस पे वार करो और काटो। But this alone won't do it, लेकिन सिर्फ ऐसा करना ही काम नहीं करेगा। Not so much pain will do it, इससे इसको ज़्यादा दर्द नहीं होगा। The bleeding bark will heal and from close to the ground will rise curled green twigs. जो ब्लीडिंग बार्क है यानी कि इसकी शाल से यहाँ से खून आ रहा है यानी पानी का, पानी सा निकल रहा है, वो जल्दी ही ठीक हो जाएगा। और ग्राउंड के ज़मीन के पास से या इस पे मुड़ी हुई हरी कलर की टहनियाँ निकल आएँगी। मिनिएचर बॉज, छोटी छोटी जो डालियाँ हैं, विच इट अन इफ अनचेक्ड, अगर इनका ध्यान नहीं रखा गया, विल एक्सपेंड अगेन, दोबारा फैल जाएँगी, टू फॉर्मर साइज, बड़े साइज में बड़ी हो जाएँगी। नो, नहीं, the root is pulled out, जड़ को खींचना होगा, निकालना होगा, out of the anchoring earth, anchoring earth से, इसको सहारा देने वाली धरती से। It is to be roped, tied and pulled out, इसको रोप्ड रस्सी से बांधना होगा और खींचना होगा। स्नैप्ड आउट, खींचकर उखाड़ना होगा। स्नैप्ड आउट यानी कि काट कर निकालना है, और पुल्ड आउट एंटायरली या फिर सारा का सारा खींचना है। Out from the earth cave, धरती की गुफा से। And the strength of the tree exposed, फिर पेड़ की ताकत एक्सपोज होगी यानी कि उसकी ताकत का पता चलेगा। The source white and wet, the most sensitive, hidden for years inside the earth. The source यानी कि वो सोर्स जो वाइट है, सफ़ेद है, गीला है और सबसे ज़्यादा संवेदनशील है, हिडन छुपा हुआ है सालों तक अर्थ के अंदर, धरती के अंदर, यानी कि जड़ें, जड़ों की बात हो रही है। Then the matter of scorching and choking, मामला आता है स्कोर्चिंग एंड चोकिंग का, यानी कि ट्री को उखाड़ने के बाद, पेड़ को उखाड़ने के बाद उसके सूखने का। इन सन एंड एयर, धूप और हवा में। Browning, hardening, twisting, withering. Browning यानी कि इसका जो तना है वो ब्राउन हो जाएगा उखड़ने के बाद, सख्त हो जाएगा, ट्विस्टिंग मुड़ जाएगा, विदरिंग मुरझा जाएगा, and then it is done, फिर हो गया, यानी कि फिर पेड़ ख़त्म हो गया। इसमें कवि GievePatel ये कहना चाहता है कि अगर पेड़ को काटना है तो उसको जड़ से उखाड़ना होगा। इसमें ये व्यंग्य कर रहा है, यानी कि वो इनडायरेक्टली ये कहना चाह रहा है कि पेड़ों को मत काटो, बता रहा है कि ऐसे पेड़ काटने से ख़त्म होते हैं, काटने से ख़त्म नहीं होते, उसे जड़ से उखाड़ना होगा।